दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। इस चैनल के माध्यम से आप लोगों को विद्यार्थी जीवन से संबंधित सभी सूचनाएं प्रदान की जाती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज की इस वीडियो में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, शेयर कर दें और जिन छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को भी इसी प्रकार की ऑथेंटिक अपडेट सबसे पहले मिलती रहें। चलिए शुरू करते हैं और सबसे पहले बात कर लेते हैं UPTET की। UPTET की बिग न्यूज़ ये है कि जैसा कि सुबह के समाचार पत्रों के माध्यम से ये जानकारी दी गई थी कि UPTET के जो एडमिट कार्ड हैं आज 12 बजे के बाद में जारी कर दिए जाएंगे। तो UPTET की जो ऑफिशियल वेबसाइट जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं U P D L Ed dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर जाकर के आप लोग अपने जो एडमिट कार्ड हैं वो देख सकते हैं और उसी एडमिट कार्ड में आपको यात्रा का विवरण इत्यादि यानी कि मुफ्त पास की भी व्यवस्था कर दी गई है। तो जल्दी से जाइए, देख लीजिए, बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है छात्रों के परीक्षा केंद्र में। 95% तक परीक्षा केंद्र, अ, विद्यार्थियों के बदले नहीं गए हैं। और हमेशा की तरह आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, यहाँ पर ओटीपी डालना है, नीचे कैप्चा कार्ड जो नीचे ये नंबर दिया हुआ है जो भी आएगा तो उसको डाल करके आप लोग अपना एडमिट कार्ड देख सकते हैं। और इसके बाद में अब हम लोग बात कर लेते हैं छा-, सारे छात्र संगठन योगी सरकार से नाराज। उत्तर प्रदेश में जितने भी भर्ती बोर्ड हैं, चाहे वो उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग हो, चाहे वो उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग हो, चाहे वो पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नत बोर्ड के छात्र हों, चाहे वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के छात्र हों, टीजीटी और पीजीटी इत्यादि के, सभी छात्र योगी सरकार से नाराज हैं। चूँकि विद्यार्थियों को बहुत ज़्यादा अपेक्षाएं थीं योगी सरकार से कि योगी सरकार आएगी तो बहुत कुछ करेगी, बहुत सारे वायदे भी किए थे, लेकिन योगी सरकार ने छात्रों की बहुत उपेक्षा की। बेरोजगार छात्रों से मुख्यमंत्री मिले नहीं। प्राथमिक शिक्षक भर्ती के जो छात्र हैं वो तो लगातार पिछले एक साल से धरना प्रदर्शन कर ही रहे थे और वहीं पर उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के छात्रों ने भी बहुत सारी मांगे रखी थी, उसको भी योगी सरकार ने पूरा नहीं किया। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति के अध्यक्ष हैं अवनीश पांडे, अ, यहाँ पर उनका पूरा, अ, बयान है जिसे आप लोग देख सकते हैं। लोक सेवा आयोग, उच्च शिक्षा आयोग, माध्यमिक शिक्षा आयोग, पुलिस भर्ती बोर्ड, शिक्षक चयन बोर्ड, अधीनस्थ सेवा बोर्ड आदि सभी परीक्षा नियामक संस्थाओं के अभ्यर्थी अपनी मांग अवश्य बताएं ताकि हम सभी शासन को अपने विरोध की तार्किकता बता सकें। विरोध के कुछ कारणों का उल्लेख है यहाँ पर उन्होंने लिखा है कि मैं स्वयं कर रहा हूँ। और नीचे इन्होंने बताया कि आखिरकार योगी सरकार ने धोखा किस तरीके से दिया छात्रों को। जैसे यहाँ पर लिखा हुआ कि सीबीआई जांच के नाम पर कम से कम तेरह हजार युवाओं की ज़िंदगी खतरे में डाल दी गई। पिछले चार वर्षों में 600 परीक्षाओं की जांच कर रही सीबीआई मात्र दो परीक्षाओं में केवल एफआईआर तक करा सकी है। शासन और आयोग ने सीबीआई टीम को आरोपियों को गिरफ्तार तक करने की अनुमति नहीं दिया। शासन ने भी अनुमति नहीं दिया और लोक सेवा आयोग के चेयरमैन ने भी अनुमति नहीं दिया। नीचे यहाँ पर लिखा कि भ्रष्ट अधिकारी गण दलाल खुलेआम घूम रहे हैं। आप लोगों ने देखा होगा भ्रष्टाचार की खूब सारी शिकायतें इस बीच भी आती रही हैं लगभग सभी परीक्षाओं में, चाहे वो उत्तर प्रदेश दरोगा भर्ती हो, उसमें आखिरकार कमीशन खोरी के चक्कर में किस तरीके से एक डिफॉल्टर और एक जो प्रतिबंधित परीक्षा एजेंसी है उसको ठेका दिया गया यूपीएसआई परीक्षा करवाने के लिए, जो बैन कर दी गई थी उत्तराखंड और मध्य प्रदेश में। तो यहाँ पर जो है जिस तरीके का आरोप इस पर लगे थे उसी तरीके का जो आरोप है आपने टीईटी में देखा होगा, कैसी एजेंसी कमीशन के चक्कर में दी गई, जिसने कहाँ पर पेपर छपवाए, किस तरीके से छपवाए, लड़कों ने जो विद्यालय के छात्र होते हैं उनसे पेपर बनवाया, उनसे टाइप करवाया। और इसी तरीके का जो हाल है वो लोक सेवा आयोग में भी पारदर्शिता के नाम पर सब चीज़ें छुपा ली गई। और यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है कि सीबीआई को जांच कर, सीबीआई की जो जांच है वो पूरी तरीके से रोक दी गई थी और इसके पीछे शासन का ही हाथ बताया जा रहा है, जो सरेआम चर्चा है। यहाँ पर लिखा कि उत्तर प्रदेश की महिलाओं को प्राप्त होने वाला 20% रिजर्वेशन, इसके लिए भी विद्यार्थियों ने कई बार ज्ञापन दिया, विद्यार्थी कोर्ट भी गए, लेकिन सरकार ने इसकी पैरवी नहीं की थी अच्छी तरीके से, जिसकी वजह से जो है दूसरे राज्यों की जो महिलाएं हैं उनको भी उत्तर प्रदेश की लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं में रिजर्वेशन मिलता है। तो सरकार ने यहाँ पर भी अपना स्टैंड नहीं लिया, सरकार का ढुलमुल रवैया है, सरकार के वकीलों के पास फुर्सत नहीं है छात्रों की बातों को सुनने के लिए। और नीचे लिखा है ई डब्ल्यू एस कोटे के भर्तियों को उम्र सीमा में छूट नहीं दिया गया। दरोगा भर्ती में विद्यार्थी हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट घूमते रहे, सरकार के पास चक्कर लगाते रहे, लेकिन नहीं सुनी गई छात्रों की बात कि कम से कम पीसीएस के लिए भी विद्यार्थियों ने मांग की थी। कोविड नाइन्टीन का जो काल है उसमें दो साल की उम्र बढ़ाई जाए, नहीं बढ़ाई, इन लोगों ने कुछ नहीं किया, कुछ सुना ही नहीं किसी छात्र की, इसलिए भी छात्र नाराज है। नीचे यहाँ पर लिखा है कोरोना वाली बात जो मैंने अभी आपको बताई, नीचे लिखा कि पूर्ववर्ती सरकारों द्वारा छात्रों पर जो आंदोलन किए थे अखिलेश यादव की सरकार में, जम करके लाठियां भांजी गई थी, विद्यार्थियों को तोड़ा गया था, बहुत ज़्यादा भ्रष्टाचार हुआ था अनिल यादव के कार्यकाल में, तो छात्रों पर एफ आई आर हुई थी, वो एफ आई आर तक वापस नहीं की गई, क्योंकि वो छात्र राजनीति तो कर नहीं रहे थे, वो छात्र अपनी मांग रख रहे थे। और <clears throat> तो ये सरकार इसने नहीं किया। उसके बाद में स्केलिंग को हटा दिया गया अचानक से पीसीएस में, आज तक नहीं बताया स्केलिंग है कि नहीं है, हम क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। अभ्यर्थियों के दो मुख्य विषय जिसमें ज़्यादातर उत्तर प्रदेश के जो छात्र हैं वो लेते थे, रक्षा अध्ययन समाज कार्य, तुगलकी फरमान की तरह एक झटके में हटा दिया गया, कम से कम कुछ समय तो देना चाहिए। मुख्य परीक्षा हेतु प्रारंभिक अर्हता का मानक 18 गुना की जगह 12 गुना कर दिया गया। साक्षात्कार में 3 गुना के बजाय 2 गुना कर दिया गया। प्रारंभिक परीक्षा के कट ऑफ मार्क व मार्कशीट दिखाया जाना भी बंद कर दिया। अब तो बताया ही नहीं जाता कि, कि कितनी कट ऑफ गई थी, मार्कशीट भी नहीं बताई जाती है, 4-4 साल 5-5 साल तक मार्कशीट नहीं दिखाई जाती है पीसीएस की।
विद्यार्थियों को पता ही नहीं चलता कि हमारा कितने नंबर से रुका है और किस किस विद्यार्थी का कैसे चयन हो गया, ये भी नहीं पता चलता। तो ये सब भ्रष्टाचार की वजह से किया गया है और इसका कोई दूसरा कारण नहीं है। प्रारंभिक परीक्षा का संशोधित उत्तर कुंजी देना भी बंद कर दिया। विद्यार्थियों को पता भी नहीं चलता कि आखिरकार जो हमने आपत्ति जताई थी तो उस पर अमल किया गया है या नहीं किया गया है। और नीचे यहाँ पर लिखा कि सीधी भर्ती में किसका चयन किस तरीके से हो रहा है, अभ्यर्थियों को बताना ही बंद कर दिया गया। 27 जुलाई 2017 को एक नियम बनाया गया था, एक नियमावली बनी थी, उस पर भी उसका भी पालन नहीं किया गया है। जैसे यहाँ पर लिखा है साक्षात्कारों में साक्षात्कार परिषद के अध्यक्ष के साथ साथ दूसरे सदस्य और विषय विशेषज्ञ को भी अंक प्रदान करने का अधिकार दिया जाएगा। सभी के द्वारा दिए गए अंकों का औसत अंक ही अभ्यर्थी को दिया जाएगा। आगे लिखा हुआ कि स्केलिंग के संबंध में थर्ड पार्टी से प्रोग्राम तैयार करके डाटा को रन करा करके स्केल्ड और स्केल नंबर की रैंड चेकिंग कराई जाएगी। उत्तर पुस्तिकाओं के मूल्यांकन के पश्चात परिणाम घोषित हो जाने के बाद उत्तर पुस्तिकाओं की स्कैनिंग करा करके डिजिटल रिकॉर्ड के रूप में रखा जाएगा। अभ्यर्थी अपने लॉगिन पासवर्ड से अवलोकन भी कर सकेंगे। बायोमेट्रिक होगा, ये भी नहीं होता लोक सेवा की परीक्षा में। साक्षात्कार के दौरान जितने भी अधिकारी हैं, वहाँ कर्मचारी हैं, इनका फ़ोन बंद किया जाएगा, ऐसा कहा गया था प्रस्ताव में, ये भी नहीं हुआ। तो ये हाल रहा योगी सरकार का। इसीलिए छात्र जो हैं, सभी छात्र, चाहे जितने भी प्रतियोगी संगठन हैं, सभी छात्र इस सरकार का विरोध करते हैं। और ये जो सरकार है वो छात्र विरोधी केवल इसी वजह से कही जाती है। जो दो चार भर्तियां की हैं सरकार ने, वो केवल सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के आधार पर की हैं, वो भी कंप्लीट नहीं कर पाई है। शिक्षा मित्रों की भर्ती की बार बार हवाला देती है सरकार, वो भर्ती तो सरकार को करनी ही थी। अगर सुप्रीम कोर्ट का आदेश नहीं होता तो सरकार ये भर्ती भी नहीं करती। छात्रों की सरकार ने कोई भी बात नहीं मानी है। और अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के बारे में तो मैं बहुत सारे वीडियोस बना चुका हूँ, उसके बारे में कुछ कहना ही बेकार है। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जिसमें 20-20 लाख विद्यार्थी एक एक भर्ती के लिए फॉर्म डालता है, वो पूरी तरीके से पाँच साल विद्यार्थियों के बेकार चले गए इस सरकार के कार्यकाल में। तो आप लोग भी कमेंट करके बताएं कि इस सरकार का जो विरोध है वो किस तरीके से किया जा सकता है, क्या योजना होगी। मैं एक लिंक भी दूंगा ट्विटर की, जिसमें शाम को शाम को ट्विटर स्पेस पर चर्चा होगी। सभी छात्र उसमें अपने सुझाव दे सकते हैं कि किस तरीके से विरोध किया जाए, ताकि सभी सरकारों को पता चल सके कि उत्तर उत्तर प्रदेश में छात्र भी एक वोट बैंक है, छात्र भी एक वर्ग है। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत।